हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टी फर्स्ट जनवरी से लेकर सिक्स फरवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands and fighting. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ का इंतज़ार, किसी चीज़ का वेट रह सकता है। और देखिए ये इंतज़ार, ये वेट सबके लिए डिफ़र कर सकता है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी न्यूज़, किसी फ़ोन कॉल, किसी ईमेल का आप वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ पे आपने काफ़ी एफर्ट किया और उसी के आउटकम का आप वेट कर रहे हैं। और देखिए जो भी आप इस वीक कर रहे हैं, कहीं फ्यूचर की प्लानिंग आप ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं या फिर लॉन्ग टर्म के बारे में आप ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन आप चाह रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल पे जो भी हो रहा हो, डीपर लेवल के लिए फाइटिंग का कार्ड बहुत ही क्लियरली हमें कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक लड़ाई चल रही है। और देखिए ये लड़ाई, ये फाइटिंग सबके लिए डिफ़र कर सकती है क्योंकि अगेन ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने ही थॉट्स, अपने ही बिलीफ सिस्टम के साथ आप एक फ़ाइट कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपके आसपास जो लोग हैं उनके साथ आपकी आर्ग्यूमेंट हो रही है, उनके साथ आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए एक फ़ाइटिंग स्पिरिट आप रखते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे कैंसेरियंस मैं आपको यही कहूँगी कि फ़ाइटिंग हमेशा ही बुरी नहीं होती है। एट टाइम्स हमें खुद के लिए स्टैंड्स लेने पड़ते हैं। अगेन अपने गोल, अपने मकसद के लिए जो भी ऑब्स्टिकल्स आते हैं उनसे फ़ाइट करना पड़ता है। और एट टाइम हम एक इरिटेटिंग एनर्जीज़ में होते हैं और बिना बात के फ़ाइट करते हैं। और इस वीक थोड़ा सा पॉज करके आपने अपने आप से ज़रूर पूछना है कि जिस भी चीज़ को लेकर एक फ़ाइट you know आपकी लाइफ में चल रही है, क्या वो आपके लिए कुछ अच्छा लेकर आ रही है या फिर वो आपको परेशान कर रही है। अगर इस फाइटिंग स्पिरिट की वजह से कुछ अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप ऐसी स्पिरिट में रहें। लेकिन इसकी वजह से अगर आप परेशान हो रहे हैं तो इन्हीं चीज़ों को या फिर इन्हीं एनर्जीज़ को चेक करके करेक्ट करना इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं Knight of Pentacles and the Miser. तो देखिए सबसे पहली बात दोनों ही पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं। तो ओवरऑल के लिए देखें तो पर्सनल फ्रंट में एक प्रैक्टिकल, एक रियलिस्टिक अप्रोच आप ज़्यादा रखते हुए दिख रहे हैं। टैंजिबल, मटेरियलिस्टिक चीज़ों के ऊपर, मनी, पैसे के ऊपर या तो आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं या फिर इन्हीं चीज़ों से किसी लेवल पे एक फ़ायदा, एक गेन आपको हो रहा है। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए माइज़र का कार्ड कहता है कि साथ ही साथ थोड़े से कंजूस भी आप किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो ये कंजूसी सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को लेके बहुत कंजूस हो रहे हैं, यानी कि आप इतना एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं अपने आप को, आप इतना शेयर नहीं कर रहे हैं अपने थॉट्स को, अपनी फीलिंग्स को। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी की कोई बात आपको बुरी लगी और मन ही मन आप अच्छा नहीं फील कर रहे हैं, या मैं कहूँगी कि आप उस बात को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। इनफैक्ट ये कार्ड देखिए होल्ड ऑन या फिर कुछ चीज़ों को क्लिंग ऑन भी करने की बात करता है और यहाँ पे भी सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। और कहीं ये कार्ड एक अटैचमेंट भी चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर महसूस करने की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि कुछ ऐसा ही आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक आप महसूस कर रहे हैं। इनफैक्ट सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिसको लेकर आप ऐसी एनर्जीज़ में हैं। और सरफेस लेवल के लिए देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप आगे बढ़ने से पहले बहुत श्योर होना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी कि आप सिक्योर होना चाहते हैं। जब तक कि हंड्रेड परसेंट अगेन आप श्योर नहीं हैं, आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं। तो देखिए ऐसी एनर्जीज़ में रहना बहुत अच्छी बात होती है कैंसेरियंस। हमें आगे बढ़ने से पहले, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले ज़रूर सोचना चाहिए, लेकिन जब हम you know too much ही सोचते हैं तो कहीं नेगेटिव थॉट्स हमारे माइंड में ज़्यादा आते हैं और इसी वजह से हम अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को मिस करते हैं और फिर आगे जाके हम परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है क्लींजिंग वाटर्स और ये कार्ड कहता है purification activates vibrant life force. तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड क्लींजिंग की बात करता है, प्योरिफिकेशन की बात करता है। और देखिए हमने देखा भी कि डीपर लेवल के लिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड्स कहीं बहुत ग्रेट एनर्जीज़ की बात नहीं करते हैं। और होता क्या है ना कैंसेरियंस की जो भी चीज़ें हमारी एक्सटर्नल लाइफ में हैं या मैं कह सकती हूँ कि फ़िज़िकल लेवल पे हैं, हम उनको रोज़ क्लीन करते हैं क्योंकि उन पे लगी डर्ट को हम देख पाते हैं और हमें समझ में आता है कि कितना इम्पॉर्टेंट है इसको क्लीन करना। देखिए हम अपने घर को रोज़ क्लीन करते हैं, अपनी बॉडी को रोज़ क्लीन करते हैं, गाड़ी को रोज़ क्लीन करते हैं, लेकिन मेंटल इमोशनल सेल्फ को ना तो हम देख पाते हैं और ना ही अगेन मैं कहूँगी कि उस पे लगी डर्ट को हम देख पाते हैं। इसीलिए हमें समझ में भी नहीं आता है कि इसको क्लीन करना कितना इम्पॉर्टेंट है। और यहाँ पे ये कार्ड कहीं मेंटल इमोशनल सेल्फ को क्लीन करने की ही बात करता है।
और फिर से देखिए, मेंटल इमोशनल सेल्फ को क्लीन करने का सबसे अच्छा तरीका है कि सबसे पहले आप अपने नेगेटिव थॉट्स को ऑब्जर्व करें, उनको पॉजिटिव थॉट्स के साथ रिप्लेस करें, पॉजिटिव लोगों से कनेक्ट करें, पॉजिटिव जगहों को विजिट करें, जो भी मोटिवेशनल स्पीकर जिनके साथ आप कनेक्ट करते हैं आप उनको सुनें। और देखिए ऐसा आप करेंगे तो आप अपने लाइफ फोर्स को एक्टिवेट करेंगे और बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज अपनी लाइफ में लेकर आएंगे और डीपर लेवल के लिए जो भी मसले हैं उनको भी आप सॉल्व कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है और देखिए आपकी राशि भी Cancer है और आप लोगों के लिए कार्ड भी Cancer है। और ये कार्ड कहता है this energy is emotional, sensitive, caring and loving. It may concern family, a mother और अ चाइल्ड। तो हो सकता है कि भाई आप अपनी फैमिली पे ज़्यादा फोकस कर रहे हों इस वीक, चीज़ों को लेकर इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं। और देखिए इस कार्ड के हिसाब से देखें तो वाइट कलर आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।